सोन्या गांदी जी मनमोहन सिंग जी केसी वेनू गोपाल जी एहमत पतेल जी PC चाको जी सुभाज चोप्रा जी डायस पे हमारे सब सीनियर नेता दोनों तरफ हमारे नेता NSUI, Youth Congress महिला Congress, सेवा दल बाई और बैनो प्रेस के हमारे मित्रो आप सब का यहाँ दिल से बहुत बहुत स्वागत नमस्कार मुकुल वासनिक जी कहा है आप आपने आपने आज इस छोटे से मैदान में इत्ते सारे बबबर शेर और शेरनिया कैसे कटा कर दिये और देखिए एक साथ प्यार से खड़े हैं यह हमारा कॉंग्रेस का कार्य करता आपने आपने बाशन दिया बाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते हैं सही बात बोलने के लिए माफी बोलूं माफी मांगूं भाई और भेनों मेरा नाम राहुल सवर कर नई है मेरा नाम राहुल गर्दी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूगा मर जाँगा लगर माफी नहीं मांगूगा और ना कोई कांग्रेस वाला माफी मांगेगा माफी नरेंद्र मोदी को मांनी है नरेंद्र मोदी को देश से माफी मांगनी है और उनके जो असिस्टन्ट है अमित्षा उनको देश से माफी माँगनी है क्यों माँगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश कि शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्ध विवस्ता थी अर्ध विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश अलग-अलग धर्मों का देश अलग-अलग जातियों का देश अलग-अलग विचारधरों का देश मिलकर एक साथ 9% GDP पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन दूसरी तरफ हिंदुस्तान चिंडिया बोलते थे चिंडिया चाइना और इंडिया दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और ये देखिए ये प्याज पकड़े हुए आज ये प्याज पकड़े हुए आज 200 रुपए 200 रुपए हिंदुस्तान के अर्द्ववस्ता नरेंद्र मोदी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खतम कर दी आपको याद होगा आज बज़े रात को तीवी पर आए भाई और बैनो 500 रुपए का नोट 1000 रुपए का नोट मैं रद करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान के अर्द्ववस्ता को नरेंद्र मोदी ने ऐसी चोट मारी कि आज तक जो नुकसान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा आपसे जूट कहा कहा काले धन के खिलाफ लडाई है काले धन को खतम करना है ब्रस्चा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माताए बेनों के गरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाखों करोड रुपए अदानी और अनिल अमबानी के हवाले किये उसके बाद गपर सिंग टैक्स मनमौन सिंग जी ने कहा चितामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पुरे देश ने प्यार से खुन पसीने से अर्थ्यवस्ता खड़ी कि एन नश्ट हो जाएगी नरेंदमोदी कहतें नहीं मैं तो बारा बचे रात को गबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या 9% GDP growth rate होती थी आज 4% पे पहुँच गए है और वो भी उन्होंने GDP नापने का तरीका बदला GDP नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से GDP नापो तो आज 0.5% GDP growth rate है हिंदुस्तान का बाई और बेहनो हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाहते हैं और चाहते थे कि हिंदुस्तान की शक्ती हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता नश्ट की जाए और वो काम दुश्मनों ने नहीं किया वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते हैं पूरा का पूरा पैसा दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमानदार उद्योगपती है और मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर किसान ने इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योगपती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले 5 सालों में नरेंद्र मोधी ने इक नाम लेता हूँ पिछले 5 सालों में नरेंद्र मोधी ने अधानि को 50 कॉंट्राइक दिये एक लाग करोर रुपे से जादा देश के एरपॉर्ट पकड़ा दिये देश के पॉर्ट पकड़ा दिये बिना कॉंट्रेक्टे दे दिया क्यों? क्यों दिया? इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप चोरी नहीं कहेंगे? इसको आप रश्टाचार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको एक लाग चालिस हजार करोर रुपे कुछ ही दिन पहले पंद्रा बीस लोगों का कर्जा माद किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिबाल करने के लिए पचास परसेंट रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का साथ हजार करोर रुपे माद कर देंगे अर्थ विवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास किसानों के पास मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान के अर्थ विवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ हिंदुस्तान का किसान मजदूर युवाओ आप लोग माल खरीते हो जब आपके जेब में पैसा होता है आप चीज़े खरीदते हो करीदते हो नहीं खरीदते हो शर्ट, पैंट, जूता मॉबाइल फोन काले चश्मे जैसे आपके है ये आप खरीदते हो जब आप खरीदते हो फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है जब फैक्टरियां ये चीज़े बनाती है आप ही लोगों को उन फैक्टरियों में रोजगार मिलता है ये एकनॉमिक सिस्टम है पैसा पहले गरीब लोगों ये जेब में डालो किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा, किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीज़े खरी देंगे चीज़े खरी देंगे, डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा, फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंद्र मोदी ने आप सब के जेब में से पैसा छीन के निकाल दिया बगेल जी पाट सो रुपे दान के मिलते हैं मद्यप्रदेश, राजिस्तान चत्तिसगार, करनाटा, पंजाब इन प्रदेशों में हमने कर्जा माफ क्यों किया इन प्रदेशों में हम सही MSP क्यों देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना हिंदुस्तान के किसान के बिना अर्द विवस्ता आगे जा ही नहीं सकती मन्रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते हैं हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंड मौदी ने पूरा पैसा खीट के, अपने दो तीन चार मित्रों को दे दिया, और हिंदुस्तान के अर्द व्यवस्ता को नश्च कर दिया, मगर वो वहाँ नहीं रुके, वो वहाँ नहीं रुके, बातने का काम करते है, आप ने, पुरे देश ने नरेंड मौदी क को मजबूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगार देने के लिए चुना वो काम नरेंद्र मोदी ने नहीं किया चार परसेंट पे जीडी पे पहुँच गई पेटालिस साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज बिन भर किसारा अतम हत्या करने हैं मैंने पार्लिमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी की सरकार है कितने किसानों ने आतम हत्या की सरकार जवाब देती है हमें मालूम नहीं पार्लिमेंट में सवाल का जवाब देती हमें मालूम भी नहीं पर देशों से जाके पूचिये हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हड़ी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्मानी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालूम है पूरा देश जानता है यहां हालत क्या है और फिर यह बातने का काम शुरू करते है एक धर्म को दूसरे धर्म से जम्मू कश्मीर में नौर्थ एस्ट में जाएए असाम जाएए मिजोराम जाएए मनिपूर जाएए नागालान जाएए अरुना चल जाएए देखिए नरेनर मोदी ने क्या काम किया है जला दिया है उन प्रदेशों को आग लगा दिया है असाम में बाटने का काम करते हैं देश को कमजोर करने का काम करते हैं और आप लोग जो सब यहां आए हो और जो करोड़ों लोग इस प्रोग्राम को टीवी पे देख रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूँ आप इस देश को बागते नहीं हो लो, आप इस देश को उपने खून पसीने से, अपने दिल से ख़़ा करते हो, रोज, छोटे दुकांदार, कसान, मजदूर, बेरोजगार युवा, यह सब लोग, मिल कर इस देश को ख़़ा करते हैं, यह आपका खून है, यह आपका पसीना है, और आपके देश को कमजोर किया जा रहा है हमारे देश को कमजोर किया जा रहा है बोटा जा रहा है और आपके अर्थ विवस्ता को नश्ट किया जा रहा है और कारण यही है कि नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक बात को देखते हैं एक चीज के बारे में सूचते है कि उनके हाथ में सत्ता है हाँ या ना सत्ता के लिए हमारे प्रधान मंत्री कुछ भी कर देंगे सत्ता के लिए अर्जविबस्ता को नश्ट कर देंगे हिंदुस्तान में सब युवाओं को बेरोजगार कर देंगे कि मार्केटिंग होनी चाहिए नरेंद्र मोधी की तीवी पर आने चाहिए रोज कि भाई एक बात बताओ तीवी पर नरेंद्र मोधी रोज दिखाई देते दिखते हैं न कितने घंटे दिखते हैं कि दिन बर दिखते हैं न भाईया ये जो टीवी पर तीस सेकंड का जो एडवर्टिस्मेंट आता है कितने कहाता है लाकों रुपय कहाता है न तो ये नरेंद्र मोधी जो दिन बर टीवी पर दिखाई देते हैं और हिंदुस्तान के बाकी नेता कोई नहीं दिखता मनमौन सिं जी को आप टीवी पर देखते हो नहीं देखते न तो इसका पैसा कोन दे रहा है इसका पैसा कौन दे रहा है इसका पैसा यह वhew लोगं दे रहे हैं जिनको何 नरेंद्र मोधी अपका पैसा छीण कर दे रहे ये सचाई देश की और मैं मीडिया वालों से कहना चाहता हूँ देखो आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी पड़ती है हमारी सरकार थी आप हमारी सरकार पर आकरमन्ट करते थे और आपने सही किया मैं स्टेज से कह रहा हूँ कि आपने अपना काम किया मगर आज वो अपना काम आप अपना काम भूल गए हो आज अपना काम भूल गए हो मगर आप भी देशवासी हो आप भी इस देश के हो और मैं हिंदुस्तान की सब इंस्टिटूशन के लोग से कह रहा हूँ हर इंस्टिटूशन में जो लोग बेटे हैं चाहे वो हमारे कॉर्ट्स में बैठे हो, चाहे वो मीडिया में बैठे हो, चाहे वो सरकारी आफिसे में बैठे हो, चाहे वो ब्यूरोक्राइट्स हो, आप ये बात याद रखिए, जिम्मेदारी आपकी भी है, जब आपको दबाया जाता है, कुछला जाता है, धमकाया जाता है आप पर आकर्मन होता है मीडिया के लोगों पर आकर्मन नहीं हो रहा है यह हिंदुस्तान की आत्मा पर आकर्मन हो रहा है तो मैं आप सब से कहना चाहता हूं बहुत समय हो गिया इस देशको ड़ाया जा रहा है दबाया जा रहा है अब कॉंग्रेस वाला तो कभी डरता नहीं है कॉंग्रेस वाला बबबश शेर होता है नहीं डरता किसी से मगर मैं उन लोगों से कह रहा हूँ जो सरकारी आफिसेज में बैटे हैं जो मीडिया में बैटे हैं मैं उन लोगों से कह रहा हूँ डरो मत आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है मिलकर हिंदुस्तान के लिए हमें लड़ना है और जो आज डर है डर का महौल है नफरत का महौल है इस महौल को हिंदुस्तान की जनता कॉंग्रेस पार्टी हम सब मिलके मिटा डालेंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिए